सब्सक्राइब कीजिए law updates यूट्यूब चैनल को और साथ में ही बेल आइकन को प्रेस करें न्यू लॉ रिलेटेड जानकारी के लिए। देश की अदालतों में तेजी से मामले बढ़ते जा रहे हैं। कई बार क्लाइंट अपने ही वकीलों से धोखा खा जाते हैं। संपत्ति या अन्य मामलों में अक्सर ऐसा देखने में आता है। कई बार विरोधी पक्ष तय किए गए वकील के करीबी रिश्तेदार हो सकते हैं। ऐसे में क्लाइंट को यह जानना जरूरी है कि वकील के क्या दायित्व हैं। कुछ टाइम पहले एक मामला सामने आया। परमिता और उनके पति सुशांत के बीच तलाक का मामला साढ़े चार वर्ष से चल रहा था। दोनों की संयुक्त संपत्ति को लेकर कई तरह के मामले थे। कुल संपत्ति 100 करोड़ रुपए की थी। 8 महीने पहले परमिता सलाह लेने वकील के पास गईं। उन्हें आशंका थी कि उनके वकील उन्हें सही हिस्सा और हक नहीं दिला पा रहे हैं। यह भी आशंका थी कि उन्हीं के वकील ने उन्हें धोखा दिया था। साथ ही उन्होंने कुछ मौकों पर पार्टियों में अपने ही वकील को अपने पति के साथ बातें करते हुए देखा। वकील पेशेवर होने के साथ ही अदालतों के अधिकारी की भी भूमिका में रहते हैं। साथ ही वे कानून के शासन के तामील में अहम भूमिका निभाते हैं। इस तरह के नियम कानून बार काउंसिल ऑफ इंडिया के चैप्टर दो के भाग छः में है। एडवोकेट्स एक्ट उन्नीस सौ इकसठ की धारा उनचास क्लॉज वन और सब क्लॉज सी में यह जिक्र है कि वकीलों को किन नियमों का पालन करना चाहिए। क्लाइंट के लिए वकील का दायित्व, उन्हें पूरा मामला और जानकारी सुनना होती है। वे सेवा से मुकर नहीं सकते। वे तब स्वयं पेश नहीं हो सकते जिसमें वे गवाह हैं। क्लाइंट को बात पूरी व दो टुक बताना, क्लाइंट को बिना किसी पक्षपात के पूरी जानकारी बताना वकील की जवाबदारी है, अन्यथा इससे फैसले प्रभावित हो सकते हैं। कुछ मामलों में वकील दूसरे पक्ष से संबंधित होते हैं। एक मामला सामने आया था जिसमें वकील के पास शिकायत लेकर आई महिला की सास वकील की मौसी थी। ऐसे में वकील ने बहू को पूरी स्थिति स्पष्ट कर दी, हालांकि उन्हें अपनी मौसी के प्रति भी दुख था। क्लाइंट का हित पहले। अदालत में किसी क्लाइंट का पक्ष रखते हुए वकील का निर्भीक होना जरूरी है ताकि मामला पक्ष में जाने पर भी उसे कोई प्रभावित ना कर सके। किसी भी स्थिति में कोई गवाह या सामग्री नहीं छिपाएंगे। क्लाइंट और अपनी बातें जाहिर ना करें। दोनों के बीच आपसी विश्वास का आधार यही है। दोनों के बीच आपसी विश्वास का आधार यही है। तलाक के मामलों में कई जानकारियां इतनी व्यक्तिगत होती हैं कि उसे जाहिर करना गरिमा पर चोट पहुंचाने जैसा होता है। वकील जो भी सलाह क्लाइंट को दे रहा है तो उसे किसी और को जाहिर नहीं करेगा। यदि वह इसका उल्लंघन करता है तो भारतीय गवाह कानून अठारह सौ बहत्तर के तहत वह भी जिम्मेदार माना जाएगा। वकील अदालती लड़ाई को अनावश्यक रूप से खींचते रहते हैं। कई बार दोनों पक्ष मामले को हल करना चाहते हैं, लेकिन वकील मामले को आगे बढ़ने के लिए जोर देते रहते हैं। यह ठीक नहीं माना जा सकता।
कोई भी वकील क्लाइंट को छोड़कर किसी अन्य के निर्देश पर काम नहीं कर सकता, न ही क्लाइंट के अधिकृत व्यक्ति के निर्देश पर। यदि संपत्ति संबंधी मामले हैं तो वकील संपत्ति में परसेंटेज बतौर फीस नहीं मांग सकता। यह बार काउंसिल द्वारा अनुमति प्राप्त नहीं है। किसी संपत्ति के मामले में वह उस संपत्ति खरीदने या उसकी बोली भी नहीं लगा सकता। वकील किसी मामले से जुड़ी संपत्ति की बोली न लगाने के अलावा हस्तांतरण की कवायद भी नहीं कर सकता। किसी क्लाइंट द्वारा जाहिर की गई जानकारियों का वकील मामले के बाद भी दुरुपयोग नहीं कर सकता है। यह पेशेगत गरिमा के अनुकूल नहीं है। याचिका लगाना या फिर अदालत में मामला दायर करने की जानकारी होना आज की सामाजिक और कानूनी जरूरत है। देश में अदालतों में मामले तेजी से बढ़ते जा रहे हैं। बहुत छोटे मामलों में वकील की जरूरत पड़ सकती है। ऐसे में मामला या याचिका दायर करने वाले को यह मालूम होना चाहिए कि उसके क्या अधिकार है, उस मामले से उसे किस हद तक लाभ हो सकता है। तो दोस्तों, उम्मीद है आपको हमारे द्वारा दी गई जानकारी पसंद आई होगी। तो फिर वीडियो को लाइक करें, अपने फ्रेंड्स को शेयर करें और कमेंट करके बताएं वीडियो कैसी लगी।